सामेकम क्लास वान टोडें वी आ गूएंग जू सौल वर नेक्स्ट हाफ और पेज नमबर 47 क्वेश्चिन 2 है रीड़ सेंटेंस राइट प्रेजेंट नाओ और पास्ट बिफोर प्रेजेंट मतब अभी और पास्ट में पहले तो हमने जाना है कि यह प्रेजेंट टाइम है यह पास्ट टाइम है तो हम यह प्रेजेंट और पास्ट राइट करेंगे लिकिन हमें कैसे पता चलेगा कि यह प्रेजेंट और पास्ट है हमें इस तरह पता चलेगा कि अगर यहाँ पर first form of verb use की गई है sentence में तो वो present time है अगर second form of verb use की गई है तो वो past time है ठीक है we as we know that first form of verb हम use करते हैं present time में और second form of verb हम use करते हैं past time में they stood stood जो है वो form of verb है second हम यहां कहा लिखेंगे past I write right is the first form so present then flu अब flu जो है वो flight की second form है कि हम यहां लिखेंगे past तकी में यह past time को चो कर रहा है we see अब see जो है वो first form of verb है so we will write present you broke break की second form होती है broke so past time mom byes byes is the first form of verb so present तो आपने ताना है कि present time है यह past time है और आप कैसे बताएंगे अगर फर्स फॉर्स फॉर्म अब अब राइट की गई है तो present time अगर सेकंड फॉर्म अब यूज की गई है तो past time अब यूर्स फॉर्स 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 फॉर्स